में Pattern Lock क्यों नहीं आता? कॉइन को अगर निगल लें तो क्या होगा? कैसे आप कोविड पॉजिटिव होकर तीन हजार डॉलर कमा सकते हो? और मिर्ची खाने पर नाक और आंखों में पानी क्यों आने लगता है? भाई ये Facts बहुत ही मजेदार हैं, इसलिए जानने के लिए बने रहिए वीडियो के अंत तक। नंबर 25, अगर आपको कोविड हुआ है तो इस देश में आपको ढाई लाख रुपए दिए जाएंगे। दरअसल उज्बेकिस्तान में एक लॉ निकला था जो कि अब तक एक्टिव है। लॉ ये था कि अगर आप उज्बेकिस्तान में जाते हैं और वहां पर जाकर आप कोविड पॉजिटिव हो जाते हैं तो फिर आपको वहां पर तीन हजार डॉलर दिए जाएंगे उज्बेकिस्तान के सरकार के द्वारा और आपका ट्रीटमेंट भी करवाया जाएगा। नंबर 24, माइकल पैपडेकिस कोलोराडो के एक आर्टिस्ट हैं जो कि बाकी आर्टिस्ट की तरह ब्रश का इस्तेमाल करके चित्र नहीं बनाते बल्कि सूरज की किरणों का इस्तेमाल करके आर्ट बनाते हैं। वे लकड़ी में मैग्नीफाइंग ग्लास की मदद से सूरज की रोशनी जाने देते हैं जिसकी गर्मी से लकड़ी जलने लगती है और ये लकड़ी को जलाकर बहुत खूबसूरत चित्र बना देते हैं। इनकी चित्र बनाने की इस तकनीक को हेलियोग्राफी नाम दिया गया है। नंबर 23, अगर आपके पास आईफोन है तो आपने इस बात को जरूर नोटिस किया होगा कि IPhone में Pattern Lock अवेलेबल नहीं होता, इसलिए आईफोन को अनलॉक करने के लिए सिर्फ फिंगरप्रिंट और पासकोड ही होता है। तो ऐसा क्यों? दरअसल इसके पीछे कुछ सेफ्टी रीजंस हैं। एप्पल का मानना है कि डॉट वाला Pattern Lock अनसेफ है और इसे आसानी से खोला जा सकता है। और आपको पता होगा आईफोन जो है वो अपनी सेफ्टी के लिए बहुत ज्यादा जाना जाता है। बड़े-बड़े बिजनेसमैन भी एप्पल का फोन यूज करते हैं क्योंकि एप्पल हमेशा ये बताता है कि उसका फोन सबसे सेफ है और बहुत से सेफ्टी फीचर्स के साथ आता है। और ये भी उसके सेफ्टी फीचर्स में से एक है कि आप उसमें Pattern Lock नहीं लगा सकते। नंबर 22, इस ट्राइब के लोग 300 किलोमीटर कंटिन्यूअसली भागते हैं। इसका नाम है ताराहुमारा ट्राइब। ये ट्राइब बिल्कुल किसी सुपर एथलीट की तरह है जो 300 किलोमीटर तक भाग सकते हैं और इनसे मिलना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये शिकार करके अपना पेट भरते हैं और शिकार को मारने के लिए हथियार का इस्तेमाल नहीं करते बल्कि उन्हें भगा भगा कर ही मार देते हैं। नंबर 21, इस देश में एग्जाम के दिन स्कूल की छत पर जाने का गेट बंद कर दिया जाता है। पर ऐसा क्यों? कोरिया में जब यूनिवर्सिटी का एग्जाम होता है तो खिड़की और छत पर जाने का रास्ता बंद कर देते हैं क्योंकि कोरिया में स्टडी को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। अगर कोई ये नहीं कर सकता तो वो एक फेलियर है और इसीलिए उन्हें मरना बेहतर लगता है। इसीलिए कई लोग एग्जाम हॉल में ही अगर उन्हें कुछ नहीं आ रहा होता है तो आत्महत्या कर लेते हैं। जी हाँ, वो एग्जाम हॉल में भागकर छत से कूद जाते हैं या फिर खिड़की से ही कूद जाते हैं। नंबर 20, आप अपना कमरा साफ कर रहे हो, इसका मतलब आप एक पैकेट सिगरेट पी रहे हो। आप मुंह पर कोई मास्क या फिर कपड़ा बांधे हो तो आप इससे बच सकते हो क्योंकि घर को साफ करने पर घर का जो डस्ट निकलता है उसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि वो एक पैकेट सिगरेट पीने जितना खतरनाक हो सकता है। नंबर 19, पांडा जब भी जुड़वा बच्चों को जन्म देते हैं तो वे सिर्फ ज्यादा ताकतवर वाले बच्चों का ही ध्यान रखते हैं और दूसरे वाले को ऐसे ही छोड़ देते हैं जिससे कि दूसरे वाले की मौत हो जाती है। और विलुप्त होते जा रहे पांडास की संख्या कम होने का ये भी एक कारण था। इसीलिए वैज्ञानिकों ने एक ऐसा तरीका निकाला जिसमें दोनों बच्चों को बारी-बारी मां के पास रखा जाने लगा ताकि मां को पता न चले और दोनों को बराबर का प्यार मिल सके और इससे पांडा की आबादी को बढ़ाने में भी मदद मिली।
नंबर 18, फाइंडर नासा के वैज्ञानिकों द्वारा बनाई गई एक ऐसी मशीन है जिसे कुछ दूरी तक मौजूद लोगों को ये सांसें और दिल की धड़कनों को महसूस करके उनका पता लगाया जा सकता है। इस मशीन को सबसे पहले 2015 में नेपाल में आए भूकंप में इस्तेमाल किया गया था और इसकी वजह से मलबों में दबे कई लोगों की जान भी बचाई गई थी। इस मशीन को बनाने वाले साइंटिस्ट के लिए एक लाइक तो बनता है भाई। नंबर 17, चाइना की पुलिस में बतख का इस्तेमाल होता है। पूरी दुनिया में हर जगह पर पुलिस फोर्स कुत्ते का इस्तेमाल करती है, लेकिन वहीं चाइना की पुलिस बतख का इस्तेमाल करती है। ये ट्रेंड बतख होते हैं और पुलिस के मुताबिक ये बतख डॉग से ज्यादा अच्छे होते हैं और डॉग से ज्यादा शातिर भी होते हैं। नंबर 16, पटना से दानापुर जाते हुए आप अनलिमिटेड फ्री नेट यूज कर सकते हो, क्योंकि ये बस इंडिया की नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा फ्री वाईफाई नेटवर्क है। तकरीबन ये 20 किलोमीटर में फैला हुआ है और पटना से दानापुर जाते हुए है आप पूरे वक्त इस नेटवर्क का इस्तेमाल कर सकते हो, यानी फ्री में अनलिमिटेड नेट को यूज कर सकते हो। नंबर 15, कनाडा के लोग बात बात पर सॉरी बोल देते हैं। इसी वजह से 2009 में यहाँ पर एक लॉ पास हुआ है जिसके तहत यहाँ का कोई भी व्यक्ति गिल्ट दिखाने के लिए अपोलॉजी का इस्तेमाल नहीं कर सकता। यानी कि अगर आपको गिल्ट दिखाना है या फिर आपने जो किया है उस बात को आपको अफसोस है तो आप सॉरी नहीं कह सकते हो। नंबर 14, वेस्ट अफ्रीकन और पैसिफिक आइलैंड, इन दोनों लोगों की प्रजातियों का डीएनए हमारे पूरे मानव प्रजाति से अलग है। यहाँ के लोगों में एक ऐसा डीएनए मिलता है जो कहीं और नहीं मिलता। ये डीएनए एक खास तरीके की इंसानी प्रजाति का है जिसके बारे में हमें कुछ भी नहीं पता। ये कैसे दिखते थे, कहाँ रहते थे, क्या करते थे और एक्चुअली में क्या थे, इनके बारे में हमें कुछ नहीं पता। नंबर 13, दोस्तों मिरेकल फ्रूट इस धरती पर पाया जाने वाला एक ऐसा फल है जिसे खाने के बाद आप 30 मिनट तक खट्टे स्वाद को महसूस नहीं कर पाएंगे। इसे खाने के बाद आपको नींबू का स्वाद भी मीठा लगने लगेगा और ऐसा इस फल में मौजूद मिरेक्यूलिन की वजह से होता है। नंबर 12, आपकी फिंगर इतनी सेंसिटिव होती हैं कि ये हर एक चीज को फील कर सकती हैं, यहाँ तक कि 13 नैनोमीटर जितना ऑब्जेक्ट को टच करके फील कर सकती हैं। 13 नैनोमीटर इतनी छोटी चीज होती है कि इसे हम आंखों से भी नहीं देख सकते। नंबर 11, अगर आप ये करोगे तो शायद आप अपने एग्जाम में टॉप आ सकते हो। अगर आपको किसी चीज को अच्छे से याद करना है तो आपको पढ़ने के बाद सीधा सो जाना है, यानी आप ये समझ सकते हो कि आपको सोने से कुछ घंटे पहले ही पढ़ना चाहिए, क्योंकि इससे आपको वो चीज काफी अच्छी तरीके से याद रहेगी। यानी कि जब हम सोते हैं तभी ये सारी चीजें एक तरीके से हमारी मेमोरी में चली जाती हैं। नंबर 10, अगर इंडिया के एक लड़के की आंखें ब्लू हैं और अमेरिका में एक लड़के की आंखें ब्लू ही हैं तो हो सकता है कि वो एक दूसरे के रिलेटिव हों। एक रिसर्च में पता चला है कि दुनिया में जितने भी लोगों की ब्लू आईज होती हैं उनमें खास तरीके के जीन्स होते हैं और इस तरीके से देखा जाए तो हो सकता है वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड हों। नंबर 9, क्यों इस बच्चे की वजह से इसकी फैमिली सब काम छोड़कर पूरी दुनिया के सफर पर निकली है। कनाडा की रहने वाली ये फैमिली ऐसा कर रही है क्योंकि इसके 4 बच्चों में से 3 बच्चों को एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जिसकी वजह से वो उम्र के साथ अपनी आंखों की रोशनी खो रहे हैं और जल्दी वो अंधे हो जाएंगे। इसलिए उन्होंने पूरी दुनिया का सफर करने का फैसला किया है ताकि जब तक इनकी आंखें सही सलामत हैं तब तक ये सब कुछ एक्सपीरियंस कर सकें, क्योंकि इस बीमारी का कोई इलाज भी नहीं है।
नंबर एट, इस सांप ने अगर आपको काटा तो आपका मरना तय है। ये सांप है ब्लैक माम्बा। इसका जहर बहुत खतरनाक है और बहुत फास्ट काम करता है, जिसकी वजह से लोग हॉस्पिटल जाने से पहले ऊपर पहुंच जाते हैं। नंबर सेवन, आपका पीसी जब स्लो चलता है तो आप इसे रिफ्रेश करने लगते हो, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि रिफ्रेश करने से आपका पीसी फास्ट नहीं होता, बल्कि ये उस जगह पर काम करता है जहां पर आपको ग्लिच या फिर कोई एरर ठीक करना हो, और हमें बस ऐसा इल्यूजन होता है कि रिफ्रेश करने से पीसी फास्ट काम कर रहा है। नंबर सिक्स, टेलीविजन में कोई टॉयलेट नहीं दिखाया जाता था। 1957 से पहले टॉयलेट को मूवी में नहीं दिखाया जाता था क्योंकि इसे गलत समझा जाता था और 18 प्लस माना जाता था। जी हाँ, पहले लोग इसे 18 प्लस मानते थे। नंबर फाइव, जब भी कोई बच्चा जन्म लेता है तो सभी लोग उसकी खूबसूरती की तारीफ करते हैं, लेकिन थाईलैंड के कुछ हिस्सों में लोग बच्चे को खूबसूरत नहीं बल्कि बदसूरत कहते हैं और बच्चे के घर वाले भी यह सुनकर खुश हो जाते हैं। दरअसल थाईलैंड में माना जाता है कि बच्चे के जन्म के बाद उस पर बुरी शक्तियों की नजर होती है और अगर बच्चा बदसूरत होगा तो बुरी शक्तियां बच्चे का कुछ नहीं बिगाड़ती। नंबर फोर, न्यूयॉर्क ही एक ऐसा सिटी है जिसे फिल्मों में सबसे ज्यादा तबाह किया गया है। चाहे एलियन अटैक हो या फिर घोस्ट परेड, हर चीज न्यूयॉर्क में ही होती है और ये देखकर ऐसा लगता है कि अगर कभी सच में एलियन ने हमला किया तो शायद वो न्यूयॉर्क पर ही करेंगे। नंबर थ्री, लग्जमबर्ग की कंपनी यूजेड ने दुनिया का पहला ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाया है जिसे बहुत आसानी से सिर्फ पांच सेकंड्स में ही पूरी तरह फोल्ड किया जा सकता है। यह स्कूटर सिर्फ 49 किलो का ही है और इसे फोल्ड करके किसी सूटकेस की तरह खींचकर भी ले जाया जा सकता है। नंबर टू, अगर आप कॉइन को निगल जाओगे तो क्या होगा? आपने बचपन में शायद इसके बारे में सोचा होगा और अगर आपको लगता है कि कॉइन को निगलने से ये आपके गले में अटक जाएगा और आपकी जान चली जाएगी तो ये पूरी तरीके से सच नहीं है। डॉक्टर्स का मानना है कि 90 से 95% जो कॉइन होता है वो बिना किसी दिक्कत के पेट में पहुंच जाता है और वो थोड़ा बहुत गलकर फिर हमारी वेस्ट से बाहर निकल जाता है। लेकिन वहीं अगर कॉइन बड़ा है, जैसे कि इंडिया में दस का सिक्का काफी बड़ा होता है, तो वो गले में अटक सकता है और आज तक बहुत कम केस आए हैं जिसमें कॉइन को निकालने के लिए फुल ऑपरेशन करना पड़ा हो। नंबर वन, तीखा खाने पर आंख और नाक से पानी क्यों आता है? इसकी वजह है एली एलाई आइसोसाइनेट, जो कि मिर्ची में होता है और यही मिर्ची को तीखापन और जलन देता है। जब भी हम बहुत तीखी चीज खाते हैं तो जीभ पर एक जलन होती है और इसी वजह से ये होता है और इससे हमारी आंखें और नाक इरिटेट होते हैं और इसी इरिटेशन को भगाने के लिए हमारी आंख और नाक से पानी बहता है, यानी कि एक तरीके से डिफरेंस मैकेनिज्म है। आपने महसूस किया होगा कि जब भी आप बहुत तीखा खाते हो तो आपकी आंखें थोड़ी बहुत जलने लगती हैं क्योंकि वो इरिटेट हो जाते हैं इसी रिएक्शन से। भाई ये तो आपने जान लिया, पर क्या आपको पता है कि फोन को चार्ज पे रख के बात करें तो क्या होगा? क्यों इस देश में बस एक स्मार्टफोन खरीदने के लिए एक ट्रक भर के पैसे ले जाने पड़ते हैं? क्यों आजकल छोटे बच्चों के भी बाल सफेद ऐसे होते जा रहे हैं? और मिस्टर बीन शो का ऐसा डरावना राज जिसे सुन के आपके पसीने छूट जाएंगे। भाई ये वीडियो काफी मजेदार है, तो अभी जाओ और इसे देख लो यार। और ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।